नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल में। आज हम ऐसे विषय पे बात करेंगे जिसका मीन राशि वालों पे बहुत ज़बरदस्त प्रभाव पड़ सकता है, क्योंकि शनि महाराज, क्योंकि आपकी राशि भी वर्तमान में शनि की साढ़े साती को प्रभाव लिए हुए है और शनि महाराज 12 मई को शाम पाँच बजकर के फोर्टी सेवन मिनट पर अपने नक्षत्र का चरण बदल देंगे, द्वितीय चरण में पहुँच जाएँगे पूर्वभाद्रपद नक्षत्र। और इसकी वजह से, और ये जो दिनांक रहने वाले हैं ये 19 अगस्त तक की परिस्थिति रहने वाली है। वृषभ नवांश में यहाँ पर ये गोचर करेंगे तो अगर आप जन्म कुंडली अपनी देख रहे हैं तो शनि महाराज आपको बारहवें भाव में दिखाई दे रहे होंगे गोचर करते हुए, परंतु जब हम उसका एक्सरे करके देखें, जब उसको हम नवांश में उसकी परिस्थिति को देखें तो शुक्र इस शनि महाराज इस समय आपके तीसरे स्थान पर आपको दिखाई देंगे, जो कि पराक्रम का भाव होता है, क्योंकि आपका वृषभ नवांश जन्म कुंडली के हिसाब से तीसरे स्थान पर आता है। और इस तीसरे स्थान पर शनि की मौजूदगी या तीसरे भाव में जो उसका प्रभाव देने की वजह से यहाँ पर शनि महाराज मीन राशि वालों को पूर्वभाद्रपद नक्षत्र के इस चरण में आते ही तीन बड़ी चीजें प्रदान करेंगे। तीन बड़ी चीजों की आज इस वीडियो में चर्चा करूँगा कि किस प्रकार से ये आपको लाभ की परिस्थितियाँ खड़ी कर सकते हैं कि जो गोचर लगा है। सबसे पहला जो भाव एक्टिवेट होने वाला है वो तीसरा भाव आपका एक्टिवेट होने वाला है, जो कि पराक्रम का होता है, पुरुषार्थ का होता है। तो इस समय कोई ना कोई आप नया काम इस समय करते हुए नजर आएँगे। जो बहुत लंबे समय से कोई काम नहीं हुआ है वो इस उस काम को क्रियान्वित करने का, उसको एग्जीक्यूट करने का ये समय हो सकता है। दूसरा यहाँ पर एक बहुत बड़ी घटना जो आपके साथ हो सकती है वो है आपके स्थान परिवर्तन को लेकर के, आपके रोजगार में चेंज को लेकर के। कोई आप इससे पहले व्यर्थ में बैठे हैं, बेकार समय पास कर रहे हैं, कोई जॉब नहीं लग रही है या कहीं जॉब में है, वो जॉब में आप सेटिस्फेक्शन लेवल आपका बहुत कम था, तो अब इस नवांश में आते हुए वृषभ नवांश में, जो कि शुक्र का नवांश होता है, शुक्र के साथ शनि की मित्रता है और चंद्रमा इस राशि में जाकर के उच्च के हो जाते हैं, तो परिणाम स्वरूप चेंजेस होते हैं, बदलाव होता है। चंद्रमा जो है वो चंचलता या बदलाव का कारक होता है। तो जैसे इस नवांश में ग्रह शनि जैसा जो कर्म का प्रधान है जाता है, तो व्यक्ति का स्थान परिवर्तन हो जाए, उसका रोजगार परिवर्तन हो जाए या स्थितियाँ इस प्रकार से बने कि वो शुभता की ओर परिवर्तन हो जाए जीवन में, इस प्रकार से दिखाई देता है। कोई नया स्किल, कोई नया कार्य, कोई कौशल इस समय आप जो है वो अपना बढ़ाते हुए नजर आएगा, जिससे फिर आपके प्रोफेशन में, आपके जीवन में आपको उन्नति तरक्की के लिए ये आगे मार्ग प्रशस्त करेगा। दूसरी बड़ी चीज़ जो यहाँ से निकल कर के आएगी इस गोचर से वो है धन का आगमन। धन की बारिश हो जाए या धन का आगमन आपके जीवन में हो जाए, ये चंद्रमा के इस उच्च के नवांश में आने पर शनि महाराज आपको देंगे। और ये जो पैसा आएगा ये आपके रोजगार से आएगा, कहीं जमीन, मकान, भूमि, वाहन का पैसा नहीं है, ये आपके प्रोफेशन का है, ये आपके कर्म का है। जहाँ भी आप काम करते हैं वहाँ से आपको पैसा मिलेगा। ये आपका कोई बिजनेस है, आप कोई बड़ी फैक्ट्री चलाते हैं या कोई मार्केटिंग का काम है आपका, इन सभी कार्यों में शनि महाराज आपको उच्चता का यहाँ पर प्रभाव देते हुए नजर आएँगे। आपका पुरुषार्थ और पराक्रम बहुत आगे बढ़ता हुआ वर्तमान में नजर आ रहा है।
उसके पश्चात जो इसका प्रभाव रहता है, ये त्रिकोणीय प्रभाव रहता है, ट्राइनल एस्पेक्ट्स कहते हैं या ट्राईपॉड की तरह ये काम करता है। इसका मतलब तीसरा भाव भी यहाँ एक्टिवेट होना है, उसके पश्चात आपका सप्तम भाव भी एक्टिवेट होगा और आपका इलेवेंथ हाउस भी यहाँ एक्टिवेट होगा। ये तीनों ही काम त्रिकोण के भाव होते हैं और काम का मतलब होता है हमारी अभिष्ट इच्छाएँ, जो हमारे डिजायर्स होते हैं। जैसे तीसरे भाव का हमारा, जैसे मैंने कहा, इस भाव से संबंधित जो होता है वो सेल्फ एफर्ट होता है, अपने द्वारा किया गया कार्य या अपने निज द्वारा किया गया जो भी हम सोचते हैं, जो उसको क्रियान्वित करते हैं, तीसरे भाव। इसलिए मैंने कहा पुरुषार्थ और पराक्रम में वृद्धि। सप्तम भाव का मतलब होने वाला है कि कोई विवाह की आपकी अगर परेशानी चल रही है, दाम्पत्य सुख में कमी है, पार्टनरशिप में कोई प्रॉब्लम चल रही है, विदेश जाने की में कोई दिक्कतें आ रही थी, तो अब शनि महाराज इन दिनों में ये परिस्थितियाँ आपकी आपके अनुकूल बनाते हुए नजर आएंगे। दाम्पत्य सुख में स्पाउस के साथ आपको लाभ मिलता हुआ नजर आएगा, मतलब है कि पैसा आपको उनसे प्राप्त हो जाए या संबंधों में मधुरता हो जाए, पार्टनरशिप में मधुरता हो जाए, और नई फैक्ट्री आपने खड़ी करनी है, नया कोई जीवन में कोई व्यक्ति आपके आए जिस जो आपके जीवन को दशा और दिशा आगे बढ़ाता हुआ नजर आए, तो वर्तमान में ये परिस्थिति यहाँ से नजर आ रही है। किसी ऐसे व्यक्ति से आपकी खास तौर पर मुलाकात होगी। उसके पश्चात जो काम त्रिकोण का तीसरा भाव है, जो आपके ग्यारहवें भाव को कहा जाता है, जो तीसरा इसकी लेग है, ग्यारहवां भाव अभिष्ट इच्छाओं का है, जो भी हम डिजायर्स करते हैं, तो आपकी इच्छाओं की पूर्ति का ये समय है और विशेष तौर पर ये लाभ कमाने का है, प्रॉफिट और गेन। अब गेन और प्रॉफिट जो होना है वो आपको आपके प्रोफेशन से संबंधित होना है। उसके अलावा जो मार्केटिंग का काम करते हैं उनके लिए बहुत उत्तम परिस्थिति बनी हुई है। जो हाउस वाइफ है, जो गृहिणियाँ हैं, उनके लिए भी ये समय बहुत अच्छा रह सकता है, क्योंकि शुक्र के नवांश में गोचर है शनि महाराज का, चंद्रमा की उच्च की राशि में गोचर है। ये तीनों ही भाव मिल करके इस समय आपकी अभिष्ट इच्छाओं की पूर्ण कर, पूर्ति करते हुए नजर आएंगे। अब आपकी अभिष्ट इच्छाएं क्या हो सकती हैं? सबसे पहले तो शनि महाराज से जब भी देखा जाता है तो रोजगार को देखा जाता है, कार्य व्यवसाय को देखा जाता है, काम धंधे को लेकर के देखा जाता है। पिछले कुछ समय से जो परिस्थितियां आपकी विकट चली हुई थी, चाहे घर में सुख शांति का अभाव हो, दाम्पत्य सुख में कहीं ना कहीं कमी चल रही हो, या अपना जो एफर्ट्स आप लगा रहे थे, जो जितना भी प्रयास आप कर रहे थे वो सफलता की ओर नहीं बढ़ रहा था, उसमें कुछ ना कुछ कमी दर्शाई जा रही थी, कुछ ना कुछ दिक्कतें वहाँ खड़ी हो रही थी। तो अब इस समय का जो ये 65 डेज़ का लगभग जो समय है, शनि महाराज अपने दोनों वरद हस्त खोल करके आपको एक तरह से आशीर्वाद स्वरूप प्रदान करते हुए नजर आ रहे हैं। ये सभी आप देखिए आपकी जन्म कुंडली में तीन ग्रहों की परिस्थिति का अच्छा होना इस गोचर में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। शनि महाराज स्वयं जो कि अपनी मूल त्रिकोण की राशि में यहाँ पे विद्यमान है। दूसरा, आप अपने जन्मकालीन शुक्र की परिस्थिति को देखिए, क्योंकि शुक्र के साथ शनि का मिलन है और शनि और शुक्र की मित्रता बहुत मानी जाती है। तीसरा, इसमें यहाँ पर आपको देखना होगा आपकी चंद्रमा की परिस्थिति क्या है, क्योंकि चंद्रमा की उच्च की राशि है। जब भी इस भाव में कोई भी ग्रह जाएगा तो वो परिणाम देगा चंद्रमा के अनुसार कि चंद्रमा कैसा है जीवन में आपके, या किस पक्ष में बली है आपके, या अमावस्या का है, पूर्णिमा का है। तो ये सारी परिस्थितियाँ आपके जन्मकालीन तीन ग्रहों शुक्र, चंद्रमा और शनि के अनुसार देखने को मिलेगा कि किस डिग्री में या किस मात्रा में आपको ये, किस क्वांटिटी में आपको जो है इस गोचर का लाभ मिले। परंतु ये परिस्थिति तो बिल्कुल प्रशस्त हो रही है कि धन से संबंधित मामलों में आपको यहाँ पर लाभ होगा, वित्तीय संबंधित। उसकी वजह से अगर आप लोन की समस्याओं से परेशान हैं, कोई आपका ज़मीन का कोई मसला है जिसमें झगड़े चल रहे हैं, जिसमें विवाद की परिस्थिति है और दूसरा कुटुंब से संबंधित कोई परेशानी चल रही है, तो उस सभी चीज़ों में आपको यहाँ पर राहत मिलेगी। अब उपाय स्वरूप इस गोचर को अगर हम समझने की कोशिश करें तो ये शुक्र के नवांश में है और चंद्रमा की उच्च की राशि में है। तो यहाँ पर सबसे पहले तो ये भोजन की राशि होती है। तो अगर कोई व्यक्ति आपके पास आता है भोजन के लिए तो आपको इस गोचर में उनको खाना खिलाना चाहिए। दूसरा, भाई बहनों के साथ इस समय संबंधों को आप मधुरतापूर्ण रखें। पड़ोस में भी इस समय आपके संबंध वैसे भी अच्छे रहने वाले हैं, और परंतु फिर भी आप कोशिश करें कि संबंधों में मधुरता बनी रहे। अपने पार्टनर का, अपने स्पाउस का जो है वो रिगार्ड करें, उसकी बात को समझें। और तीसरा जो पहलू है कि वो जो आपके कॉन्टैक्ट्स हैं, जो आपके सहयोगी हैं, जो आपके मित्र हैं, उनका सहयोग प्राप्त करें, क्योंकि ये सहयोग आपको मिलने वाला है। ग्यारहवां भाव अभिष्ट इच्छाओं का, डिज़ायर्स का, इच्छा पूर्ति का है। तो बड़े जो हमसे बड़े होते हैं या हमारे जो कॉन्टैक्ट्स में जो हमारे लोग होते हैं या मित्र होते हैं, उनका सहयोग मिलता है। तो ये सारी परिस्थितियाँ मिल करके इस गोचर को बहुत आपके लिए लाभप्रद बनाती हुई नजर आ रही है, जिसमें विशेष तौर पर काम इच्छाओं का इस समय पूर्ति इस गोचर में आपको नजर आ रही है। तो ये आज हमने समझा कि किस प्रकार से इस पूर्वभाद्रपद नक्षत्र के दूसरे चरण में आपको लाभ की परिस्थितियाँ मिलने वाली है meenRashi वाले।
तुम्हें एस्ट्रोलॉजी सीखने में इंटरेस्ट तो जल्दी से आ जाओ बेसिक से एडवांस तक की एस्ट्रोलॉजी सीखने के लिए।
उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। If you like the video please subscribe the channel. Thanks for watching the video.